इस वीडियो में हम बात करेंगे किस तरह से आप रीसेंट पोस्ट विजिट्स के जो है डिफर्ट स्टाइल ब्लॉगर में लगा सकते हैं अगर आप इंट्रेस्टेड हैं तो वीडियो देखते रहिए तो सबसे पहले आपने जो है गूगल अपन्द करना होगा वहां लिखना होगा रीजिंट पोस्ट विजिट्स वर ब्लॉगर और यहां पर आपने आगे टाइप करना होगा फजील उस्मानी सो आपको डिफरेंट स्टाइल के रीसेंट पोस्ट विजिट्स मिल जाएंगे और सब वर्किंग है मैंने देखा है कि बहुत से साइट्स पर जो कोट हैं वो वर्क नहीं कर रहे होते हैं सो यहां पर आपको जो है मैंने कलेक्शन दे दिये जिसके ज़र यह आप जो है इनको पोस्ट विजिट्स को एड़ कर सकते हैं कि सो जब तक एपसाइट उपन हो जाती है हम यह ब्लॉगर उपन करेंगे और लेयाउट में जाएंगे लेयाउट में जाने के बाद हम यहां एड़ गैजट करेंगे और इस वेबसाइट पर आपस ही हम आते हैं और इदर हम देखते हैं कि हमाएं पास डिफेंट पोस्ट विजिट्स मिल जाते हैं सो हम इनको कॉपी करके जो है कोट को कॉपी करके एड़ गैजिट में पेस्ट करेंगे अगर आपको थमनेल के साथ जो है पोस्ट विजिट चाहिए तो आपको असानी हो जाएगी कि कौन सा पोस्ट विजिट आप एड़ करना चाह रहे हैं इस पोस्ट विजिट में जो है सिंपल पोस्ट विजिट इस तरह से शो होगा और थमनेल के साथ जो हमारा पोस्ट विजिट है वो इस तरह शो होगा और scrolling post widget आए थिंग यह जो है scroll होगा horizontally और animated post widgets में हमाँ पास जो है शायद यह images आ जाएंगी और stylish post widget जो है हमाँ आपस इस तरह से शोगा तो मुझे stylish post widget अच्छा लग रहा है तो हम इसको जो है नहीं से copy करेंगो कि यहां से copy करने के बाद हम अपने एड़र के कॉलम में जाएंगे और यहां पर हम सेलेक्ट करेंगा HTML JavaScript और यहां हम पेस्ट कर देंगे और अपनी website का हम जो है यहां से लिंक कॉपी करेंगे लिंक कॉपी करने के बाद हम एड़र गैजट के option में वापसी जाएंगे जो हमने उपन किया हुआ है और यहां हम लिंक करेंगे जो के आइधिंग फजील उस्मानी के नाम से थी और यहां से हम जो है इस लिंक को यहां पर करेंगे पेस्ट और मेक्शूर यह सलैश एक बार आया हो वरना यह पोस्ज़ड वाक नहीं करेगा सो हम यहां से कर देते हैं सेव यह कुछ एरर दे दिया है तो हम इसको देख लेता है क्या हमारा पोस्ज़ड शो हुआ है यह नहीं आप देख सकते हैं हमारा पोस्ज़ड शो होने लग गया है तो इस तरह से आप कोई भी जो है यहां से पोस्ज़ड जो है आप कोड ले सकते हैं और उसको URL को चेंज करेंगे अपने ब्लॉक के साथ और आप जो है यह इनेबिल कर सकते हैं अपनी website में और अगर आपके पास ही यह autoscrolling इस तरह का अगर आपको यह बोल में नदर आता है तो यह number of post आप इसको भी चेंज कर सकते हैं और जैसे इसमें भी 5 है आप यह 6 कर सकते हैं तो number of post भी आप चेंज कर सकते हैं तो इस तरह से जो है आप different post video को अपनी website में इनेबिल कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छे लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें मजीद ब्लॉगिंग टिप्स के लिए earn money online टिप्स के लिए और internet टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप से मुलगात होगी नई interesting वीडियो में तब तक के लिए good bye